Hi friends, welcome to mining वाला। आज हम इस वीडियो में Capping के बारे में बात करने वाले हैं। इस वीडियो में हम Capping करने के तरीका और उसके टाइप पूरे विस्तार से जानेंगे। तो आइए देखते हैं Capping क्या होता है। तो the end of the rope where load is to be attached should be such that it may be attached to load in a simplest way. यानी किसी भी लोड, जैसे कि टब हो गया तो टब के हुक में जब रोप को फंसाना है तो उसके लिए जो अटैचमेंट रहता है वही उसी को कहते हैं capping. An attachment is known as cap capel, वही लिखा है, कैपल कहते हैं। And is attached to one end of the rope so that rope can be attached to the load. Rope के एक एंड में इसको अटैच करते हैं जिससे टब के कोन में वो अटक फंसता है। The attaching of the capel to the rope is known as capping. तो यही कैपल को अटैच करने का जो प्रोसेस होता है रोप में उसी को Capping कहते हैं। तो आइए देखते हैं इसके कितने टाइप होते हैं। तो सामान्यतः इसके तीन टाइप होते हैं। पहला है Split capel, दूसरा है White metal के Capping और तीसरा Wedge type capel जिसको Reliance capel भी कहते हैं। तो हमारा पहला कैपल है split capel with rivets. Capping capel को लगाने का प्रोसेस है और केपल एक अटैचमेंट है जिसको रोप में लगाते हैं। तो घबराइएगा मत, यहाँ केपल और Capping पढ़ के एक ही चीज़ है दोनों। तो देखते हैं Split capel को। This is normally use to haulage rope in mines but not permitted on winding rope. Conical portion of the capel fit the rope. ये प्रोसेस लिखा हुआ है। तो इसमें सबसे पहले तो ये कहाँ यूज होता है उसको देखते हैं। इसका उपयोग हॉलेज में ही करते हैं सामान्यतः, और इसका जो उपयोग है वो वाइंडिंग में परमिटेड नहीं है। और सेकेंड पॉइंट है हमारा, near the end of rope mark two point one point one cone length away the another point two cone length away from the end. तो ये पूरा प्रोसेस लिखा हुआ है Split capel को कैसे परफॉर्म करते हैं Capping में, Capping कैसे करते हैं रोप में। इसका मैं डायग्राम से आपको समझा दे रहा हूँ। अगर आपको नोट्स बनाना होगा तो यहाँ से आप लिख लीजिएगा। ये इसका है डायग्राम।
ये है एक रोप, इसको लिए, इसको ए बी सी ये जो मार्क किया हुआ है ऐसे मार्क किए, उसका वहाँ पर लिखा हुआ है two two third one third ऐसा करके। फिर इसको ये पूरा खोल लेते हैं यहाँ पर पूरा जो इसका वायर्स हैं। उसके बाद इसको डीजल या केरोसिन से धोते हैं। रोप को डीजल से धोने के बाद इसका रस्टिंग हट जाएगा। उसके बाद एक एक्स्ट्रा वायर लेके उसको ऐसे ऐसे यहाँ पास राउंड कर देंगे और जो यहाँ पास खुला हुआ पोर्शन जो बचेगा इसको वन थर्ड थर्ड काट देते हैं, ये वाला जो पोर्शन है। उसके बाद एक लकड़ी का वेज लेते हैं। वेज मतलब कुछ ऐसा स्ट्रक्चर वाला लकड़ी, उसको यहाँ पास लगाते हैं, फिक्स करते हैं इस वाले पे, यहाँ पास फिक्स करते हैं, जिससे ये वाला भाग कोनिकल हो जाता है थोड़ा। उसके बाद इसको बोलते हैं Split capel. इसको स्प्लिट को लगाने के बाद दो तीन रिविट जो हैं उसको हैमर कर देते हैं। यही पूरा प्रोसेस है, यही प्रोसेस वहाँ लिखा हुआ है। और इसी डायग्राम को बना लीजिएगा आप लोग, यही दो डायग्राम है। अब दूसरा हम देखते हैं Cone socket type capel. ये उससे थोड़ा बेहतर केपल है, तो इसको देखते हैं क्या है। The cone socket type capel is probably the most compact type of rope capping that can be fitted on the rope used for practically every purposes. ये याद रखिएगा, एवरी पर्पसेस के लिए इसका यूज कर सकते हैं, इंक्लूडिंग वाइंडिंग, वाइंडिंग में भी, पर जहाँ इसका परमिशन हो वहाँ। और सामान्यतः इधर पूरा प्रोसेस लिखा हुआ है उसका, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा या फिर इसको लिख लीजिएगा पॉज करके। मैं इसको डायग्राम से आपको समझा देता हूँ, आपको अगर समझ में आया रहेगा तो आप इसको फॉर्म करके लिख सकते हैं। ये देखिए, एक Wire Rope लिए, इसको बोलते हैं Cone socket. यही है हमारा इस स्प्लाइसिंग का सबसे मेन मटेरियल। ये है Cone socket. इसके बीच में एक छेद होता है यहाँ पास होल, इसमें से सबसे पहले एक Wire Rope लेके डाल देना है, वाइंडिंग रोप जो है इसको यहाँ डाल देना है। उसके बाद इसको खोलना है वाइंडिंग रोप को। वाइंडिंग रोप के जितने स्ट्रैंड्स हैं उसके वायर्स हैं वो पूरा खोलना है, उसको धोना है, रस्ट कोरोजन जो भी है उसको हटाना है, डीजल या पेट्रोल से धोना है। उसके बाद इसको अगले डायग्राम में मैं दिखाता हूँ। ऐसे वर्टिकली रखना है और नीचे जो है यहाँ पास क्ले, क्ले से लगा के पैक कर देना है जितने भी होल्स हैं। यहाँ पास कोनिकल टाइप में यहाँ पास बना रहता है, उसमें फॉर्म ऐसा आकृति रहता है कॉन्ड में, ये जो socket है उसमें, तो ऐसा फिट कर लेना है, वर्टिकली खड़ा कर लेना है। उसके बाद White metal होता है एक, White metal को मेल्ट करने के बाद इस वाले Cone socket में डाल देते हैं। जितने खुले वायर्स हैं वो पूरा कॉम्पैक्ट हो जाता है और कुछ देर बाद ठंडा होने के बाद इसका यूज करते हैं। और ये जो आपको छेद दिख रहा है यहाँ पर दो नट ऐसे लगा देते हैं और इस वाले भाग में हुक में फंसा देते हैं, जिससे इसका उपयोग करते हैं। तो यही दो डायग्राम है उसका और ये है उसका प्रोसेस पूरा, आप यहाँ से लिख सकते हैं। और ए और एक दो डायग्राम बना लीजिएगा आप, इसमें पूरा नंबर मिल जाएगा आपको। अब तीसरा देखते हैं, हमारा तीसरा टाइप ऑफ Capping है Wedge type capel या फिर रिलायंस Capping भी इसको बोलते हैं। तो in this capel there are two iron wedges which grip the rope near the required end where a white metal block is prepared. ये इसमें प्रोसेस लिखा हुआ है, मैं बताता हूँ आपको क्या है। रिलायंस केपल में आप लिख सकते हैं पहला दूसरा पॉइंट, यह सबसे भरोसेमंद Capping है, ये फर्स्ट पॉइंट हो गया आपका। और दूसरा पॉइंट लिख सकते हैं कि इसका यूज सभी जगह पे किया जा सकता है और जहाँ मेन वाइंडिंग होता है वहाँ इसका यूज़ मस्ट है, यानी मेन वाइंडिंग में केवल इसी का यूज़ करते हैं, बाकी जो दोनों Split capel या Cone socket था उसका उपयोग नहीं करते हैं अगर मेन वाइंडिंग है तो। तो यहाँ देख लीजिएगा आप, प्रोसेस यहाँ लिखा हुआ है दो पॉइंट, और फिर पीछे है इधर ये है डायग्राम। ये पूरा जो है ये पूरा एक सेट है डायग्राम। इसमें देख रहे होंगे जो सीसी करके है ये है क्लैंप, यहाँ पास लिखा हुआ है। और ए वाला जो ए है ये इंटरलॉकिंग वेजेस होता है, एक ऐसे रहता है, इसके बीच में ऐसे ग्रिप बना रहता है, खांचा रहता है, उसी में ग्रूव, ग्रूव कहते हैं उसको, उसी में Wire Rope को डालते हैं। सबसे पहले तो Wire Rope लेते हैं एक, उसके इंड को, उसके इंड भाग को थोड़ा सा खोलते हैं और उसमें White metal का पावरिंग करके ऐसा ब्लॉक बनाते हैं चार कोने का। उसके बाद इसको इंटरलॉकिंग वेजेस में फंसाते हैं। ये जो इंटरलॉकिंग वेजेस मैं बता रहा हूँ आपको, ये जो यहाँ पास इंटरलॉकिंग वेजेस ए से डिनोट किया गया है, उसके बीच में फंसाने के बाद इसको ये यू शेप्ड स्टील स्ट्रैप्ड है, यहाँ लिखा हुआ है B U shape steel strap, इसके इसमें डालते हैं। उसके बाद ये जो क्लैंप है, चार पांच क्लैंप, उसको क्रम से छोटे बड़े साइज में रखते हैं। ये सबसे बड़ा, ये उससे छोटा, ये उससे छोटा, फिर ये धीरे धीरे छोटा। इसको डालने के बाद हैमर से और स्लेट जो होता है उसकी सहायता से इसको टाइट कर देते हैं। तो और यहाँ पास जो ये फंसा है इसको हुक में फंसा के यूज करते हैं। बस यही है इसका कंस्ट्रक्शन। आप इसका यहाँ देख सकते हैं क्या है प्रोसेस, क्या है इसका, ये है। और ये प्रोसेस लिखा हुआ है, वहाँ पास लिखा हुआ था क्या है वो, यही छः प्रोसेस है इसका। और ये है डायग्राम, इसको आप बना लीजिएगा।